Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको क्रीमी मटर मशरूम बनाना सिखाऊँगी, जो कि बनाने में बहुत ही इजी है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने मशरूम को धो करके इस तरह से कट कर दिया है। आप मशरूम को अपने हिसाब से छोटे बड़े साइज़ में कट कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने दो बड़े टमाटर, अदरक, प्याज, आठ दस कलियाँ लहसुन की, हाफ़ बाउल मटर और मशरूम लिया है। और कुछ पीस मैंने ये काजू के लिए हैं। अब मैंने एक पैन में वन टेबलस्पून ऑयल लिया है। उसमें मैंने ये चॉप्ड अनियन, गार्लिक और चॉप्ड जिंजर इसमें डाल करके इसको हम थोड़ा एक दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। अब मैं ये जो काजू के पीस लिए थे वो भी इसमें डाल रही हूँ। आपके पास काजू नहीं है तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। इसके बदले आप मूंगफली भी डाल सकते हैं, या मूंगफली ना हो तो आप बिना मूंगफली बिना काजू के भी इस ये ग्रेवी बना सकते हैं। अब मैंने इसमें चॉप्ड टमाटो भी डाल दिए हैं। इसको भी हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। मेरे थोड़ा टमाटर नरम हो जाए। ये देखिए टमाटर नरम हो चुके हैं। अब ये मेरा मसाला ठंडा होने पर मैंने इसको मिक्सी के जार में डालकर इस तरह से फाइन प्यूरी इसकी तैयार कर दी है। अब मैंने फिर से पैन में टू टेबलस्पून के करीब ऑयल लिया है और जो ये हमने जिंजर गार्लिक अनियन का पेस्ट बनाया था, टमाटो इन सब का जो हमने पेस्ट बनाया था वो इसमें डाल दिया है। इसको हम अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए मेरा मसाला अच्छे से भुन रहा है। अब इसमें मैंने दो हरी मिर्ची जो कि चॉप की हुई थी वो भी मिक्स कर दिए। आप हरी मिर्चों को कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है मसाले में, जिससे मेरा अच्छे से मसाला भुन जाए। अब यहाँ पे मैंने हाफ बाउल क्रीम ली हुई है। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून लाल मिर्च डाल देंगे। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इन मसालों को सबको अच्छे से इसमें भून लूँगी। अब ये जो मेरे मटर थे, ये बॉइल्ड मटर थे, तो ये भी मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। अब इसमें हम मशरूम भी मिक्स कर देंगे। अब इसको मैं अच्छे से इसको सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दूँगी। ये सभी हमारे मसाले में सभी अच्छे से मिक्स हो गया। अब मैं यहाँ पे पहले थोड़ा सा पानी डाल करके एक दो मिनट के लिए इसको पकाने के लिए रख दूँगी। ये अच्छे से इसमें मिक्स हो गया। अब मैं इसमें लिड लगा करके एक दो मिनट के लिए अच्छे से इसको पकने के लिए रख दूँगी। ये देखिए, एक दो मिनट बाद मैंने इसमें अपने आपको जितनी ग्रे, गाढ़ी ग्रेवी रखनी है उसके अकॉर्डिंग आप इसमें पानी डाल दीजिए और इसको करीबन चार पाँच मिनट के लिए पकने के लिए रख दीजिए। ये मैंने फिर से लिड लगा के चार पाँच मिनट के लिए इसको पकने के लिए रख दिया है। बस मेरे चार पाँच मिनट हो चुके हैं। अब मैंने इसमें धनिया पत्ती डाल दी है और लास्ट में जो मैंने हाफ़ बाउल क्रीम ली थी वो भी इसमें मिक्स कर दी है। बस हम क्रीम डालने के एक मिनट के लिए हम इसको चलाएँगे और उसके बाद हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। बस हमारा ये क्रीमी मटर मशरूम तैयार है। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।